हाय सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। आज की जो मेरी रिएक्शन वीडियो है वो Quran Aur Hum का पार्ट 11 है। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज हमें कुरान में से और क्या नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं या कुरान में जो चीज़ें लिखी गई हैं उनके बारे में हमें क्या नई चीज़ पता चलती है। So let's start the video.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. तो आज के सेशन में दोबारा दो तरह की प्लूरल्स का, दो तरह की जमा का कंपैरिजन और उसके बाद इंशाअल्लाह एक मज़ीद मिसाल अगर वक्त मिला तो उस पर भी बहस होगी। आज मैं पहली बात आपसे करना चाहता हूँ नेमत के बारे में। उर्दू का लफ्ज़ है, असल में अरबी का लफ्ज़ है नेमा। नेमा, आइन को मैं ज़रा ज़ोर से इसलिए पढ़ता हूँ क्योंकि मैं अरबी पढ़ता रहा हूँ और पढ़ाता रहा हूँ, तो मुझे उर्दू के तलफ़्फ़ुज़ से ज़रा एलर्जिक रिएक्शन होता है, तो मैं नेमा ही कहता हूँ। हमारे यहाँ मुझे पता है नेमत कहते हैं, जब भी मैं नेमत सुनता हूँ तो मुझे ज़रा कान में खुजली होती है, मुझे नेमा कहना पड़ता है। लेकिन खैर, नेमत का लफ्ज़ अरबी में उसके दो, उसकी दो मुख्तलिफ जमा हैं। उसकी एक जमा है अनउम, अनउम उर्दू में इस्तेमाल नहीं है, अरबी में है अनउम। दूसरी नेमत की जमा है निअम, निअम, निअम। ओके, अब इनमें से एक ज़ईफ़ है, इनमें से एक कवी है। एक किल्लत की तरफ इशारा करती है, दूसरी कसरत की तरफ इशारा करती है। इनमें से जो जमा किल्लत की तरफ इशारा करती है, जो कम है, वो है अनउम। इसे कहते हैं जमउ किल्ला, अनउम। जब बहुत सारी नेमतों का जिक्र हो तो कहा जाता है निअम। निअम है जमउ कसरा, यानी वो ऐसी कसर, यानी मैं इस तरह करूं, अगर उर्दू में मुझे तर्जुमा करना भी पड़े, शुक्र है मेरी जिम्मेदारी नहीं है उर्दू तर्जुमा करने की, मेरी उर्दू का उर्दू में तर्जुमा करना पड़ता है। लेकिन खैर, अगर निअम का लफ्ज़ कुरान में हो या पुरानी अरबी में हो तो उसका ज़्यादा बेहतर तर्जुमा होगा बहुत सारी नेमतें, यानी बहुत सारी, बहुत सारी का इजाफ़ा उसमें थोड़ा सा करना पड़ेगा क्योंकि वो है जमउ कसरा, ये कसरत की जमा है, तो कुछ कसरत की तरफ इशारा तर्जुमे में करना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ ये कह दें कि नेमतें, तो आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि इस लफ्ज़ में कसरत भी है। इसी तरह अगर अनउम का लफ्ज़ आए तो मुनासिब है कि तर्जुमे में थोड़ा सा इजाफ़ा किया जाए और क्या कहा जाए? कुछ नेमतें कुछ नेमतें। क्योंकि इसमें इशारा है किसकी तरफ़? किल्लत की तरफ़, कम अददी की तरफ़ इशारा है, इसलिए वहाँ पर कुछ नेमतों का तर्जुमा बेहतर होगा। इन्ना इब्राहीम कानत, काना उम्मतन कानितन लिल्लाह, इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक उम्मत थे, ख़ुद से एक उम्मत थे, एक इंसान ख़ुद एक उम्मत था, कानितन लिल्लाह, जो अल्लाह ताला की फर्माबरदारी के लिए हमेशा तैयार थे। कानित उसे कहते हैं जो हुक्म देने से पहले भी हुक्म मानने को तैयार हो, जो स्टैंड बाय में हो, उसे कानित कहा जाता है। अच्छा, वलम यकु मिनल मुशरिकीन, और वो शिरक करने वालों में से नहीं थे। शाकिरन ली अनउमिही, शाकिरन ली अनउमिही, वो अल्लाह ताला की कुछ नेमतों का शुक्र करने वाले थे। अजीब सा तर्जुमा, कुछ नेमतों का। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात हो रही है, ये कैसे कह दिया कि वो अल्लाह ताला की कुछ नेमतों का शुक्र करने वाले थे? बात तो ये कहनी चाहिए थी कि वो अल्लाह ताला की बहुत सारी नेमतों का शुक्र करने वाले थे। वो तो दुनिया के सबसे शाकिर इंसानों में से गुजरे हैं, उनसे शाकिर कौन होगा? यानी जब शुक्र की मिसाल दी जाती है कुरान में तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल दी जाती है, और फिर उनके बारे में ये कैसे कह दिया कि उन्होंने अल्लाह ताला की कुछ नेमतों का शुक्र अदा किया? ये समझने की ज़रूरत है। एक और आयत है आगे, उसका तर्जुमा थोड़ी बाद में करूँगा। व असबगा अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना, उसमें निअम का लफ्ज़ यानी बहुत सारी नेमतों का जिक्र। अच्छा, पहले एक एक स्टेप्स, एक एक स्टेप करके बात समझने की कोशिश करें। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान में, व इन तउद्दू निअमत अल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह ताला की नेमत का की गिनती करो, अल्लाह ताला की नेमत की गिनती करो तो तुम उसका पूरा हिसाब नहीं लगा सकते। तर्जुमा मैंने ज़रा देख के किया है और ये नहीं कहा कि तुम अगर अल्लाह ताला की नेमतों की गिनती करो, मैंने तर्जुमा किया है अल्लाह ताला की नेमत की गिनती, निअमत अल्लाह मुफरद वाहिद। अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं एक नेमत की प्रॉपरली गिनती कर लो, वो भी तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं, उसका पूरी तरह से हिसाब लगाना तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं। कैसे मुमकिन नहीं? ये हाथ एक नेमत है, मैंने तो गिन ली, लेकिन ये इस हाथ ने मुझे कितने फ़ायदे दिए हैं, इस हाथ से क्या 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 काम निकले हैं, कौन सी कौन सी मुसीबतें टली हैं इस हाथ के होने की वजह से, मैं गिन सकता हूँ? आज ही, आज के दिन में कितनी दफ़ा इस हाथ ने मुझे बचाया है, मैं गिन सकता हूँ? इस हाथ ने कितनी दफ़ा मुझे फ़ायदा दिया है, मैं गिन सकता हूँ? इस नाक ने, इस दिल ने, इस इस हड्डी ने, कि इस इस नाखून ने कितनी दफ़ा मुझे तकलीफ़ से बचाया, मरज़ से बचाया, मैं गिन सकता हूँ? एक नेमत को पूरी तरह से समझना, पूरी तरह से उसकी गिनती करना, उसका शुमार करना, वो भी इंसान के बस की बात नहीं है। ठीक है, ये कुरान का फ़लसफ़ा है कि आप पूरी ज़िंदगी भी शुक्र में गुजार दें तो वो एक नेमत के शुक्र की बराबर नहीं बनती।
अगर ये हकीकत मान ली तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में जब कहा कि उन्होंने अल्लाह ताला की कुछ नेमतों का शुक्र अदा कर दिया तो ये तो बहुत बड़ी बात कह दी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। बाकी इंसानियत तो कितना नहीं कर सकती? एक का शुक्र छोड़ो, एक की गिनती नहीं कर सकती। शुक्र की तो बात भी नहीं की। गिनती की बात की, हमें तो गिनती नहीं आती। वहाँ शुक्र की बात हो रही है। शुक्र तो बात की बात है। पहले किसी नेमत का एहसास होता है, उसका एक रियलाइजेशन होती है, उसके बाद उसका शुक्र किया जाता है। जब नेमत का एहसास ही ना हो तो शुक्र कौन करेगा? इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी बना, गिन के पूरी ज़िंदगी जो शुक्र किया, हर लम्हा उन्होंने जो शुक्र किया अल्लाह ताला का, उसकी तशरीह जो कुरान में आ रही है, उसकी तस्वीर जो खींची जा रही है, वो ये है कि उन्होंने कुछ नेमतों का शुक्र अदा किया। और फिर दूसरी बात इसमें समझने की है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसी अजीम शख्सियत अगर हर लम्हा ज़िंदगी का शुक्र में गुजार दे, अगर आप उनकी शुक्र को अल्लाह ताला की नेमतों से कंपेयर करें तो कंपैरिजन में नेमतें बहुत हैं अभी जो रह गई, जिनका शुक्र ना हो सका, ज़िंदगी इतनी लंबी नहीं थी, लम्हे इतने ज़्यादा नहीं, साँसें इतनी ज़्यादा नहीं थी ज़िंदगी में कि तमाम नेमतों का शुक्र अदा किया जा सकता। तो अगर कंपैरिजन करें तो अगर लाखों नेमतों का भी शुक्र अदा किया तो कंपैरिजन में तो थोड़ी ही हुई ना। इसलिए थोड़े का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। देखो, इंसान की सलाहियत में है ही नहीं कि वो थोड़े से ज़्यादा कर सके। ये बात सिखाई जा रही है, बहुत गहरी बात सिखाई जा रही है। दूसरी तरफ़ अल्लाह ताला ने जो बात की है, जिसमें बहुत सारी नेमतों का ज़िक्र किया है, वहाँ कहा है वह असबगा अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना। अल्लाह ताला ने तुम पर अपनी नेमतों के दरवाज़े खोल दिए, जो नेमतें नज़र आती हैं और जो नेमतें छुपी हुई हैं। यहाँ ज़िक्र है नेमतों के दरवाज़े खोलने का और खोल कौन रहा है? अल्लाह ताला खोल रहे हैं। यहाँ बात मुनासिब करने की क्या थी? थोड़ी नेमतें या बहुत सारी नेमतें? बहुत सारी। और जो तुम देख सकते हो और जो तुम्हें नज़र भी नहीं आती, ज़ाहिरतन वो बातिना। तो यहाँ मकाम था बहुत सारी नेमतों के ज़िक्र के करने का, इसीलिए नियम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो इस मिसाल में सूरह शुअरा से ताल्लुक़ है, छब्बीसवीं सूरत है। क़ाल लहुम अख़ूहुम नूह, उनके भाई नूह ने उनसे कहा, यानी अपने कौम से कहा। नूह अलैहिस्सलाम की क्या डिस्क्रिप्शन है इसमें? क्या क्या वस्फ बयान किया जा रहा है? उनके भाई उनके भाई नूह ने उनसे कहा। अच्छा उसके बाद इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम हूद, उनके भाई हूद ने उनसे कहा, यानी हूद ने अपने अपनी कौम से बात की और उनकी क्या तारीफ़ दी जा रही है यहाँ पर? उनके भाई। आगे चलें। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम सालिह, किनके भाई? उनके भाई सालिह ने उनसे बात की, यानी सालिह ने अपनी कौम से अपने भाइयों से बात की। अच्छा इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम लूत। लूत ने भी किससे बात की? अपने भाई, उनके भाई लूत ने उनसे बात की। यानी हर नबी के बारे में क्या तारीफ़ आ रही है? भाई, उनके भाई उनके भाई उनके भाई उनके भाई, उनके अखूहुम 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 अखूहुम। आखिरी जो बात होगी वो किसकी होगी? शुऐब अलैहिस्सलाम की। इज़ क़ाल लहुम शुऐब। लिसन, इज़ क़ाल लहुम अखूहुम नूह अला तत्तकून। इज़ क़ाल लहुम अखूहुम हूद अला तत्तकून। इज़ क़ाल लहुम अखूहुम सालिह अला तत्तकून। इज़ क़ाल लहुम अखूहुम लूत अला तत्तकून। इज़ क़ाल लहुम शुऐब अला तत्तकून। क्या मिसिंग है? अरबी के क्या अल्फाज मिसिंग है? अखूहुम सुने ना बार बार, बाकी तमाम अल्फाज वही थे ना। उन्होंने कहा तकवा क्यों नहीं करते, तकवा क्यों नहीं करते, तुम तुम लोग तुम लोगों को तकवा नहीं है, खुदा का खौफ करो, खुदा का कोई खौफ नहीं तुम्हें, खुदा का कोई खौफ नहीं तुम्हें। हर एक ने एक ही बात की, लेकिन शुऐब के बारे में बात आई तो क्या कहा? इज़ क़ाल लहुम शुऐब, भाई नहीं कहा। उनके लिए भाईचारा क्यों नहीं, बाकी सबके लिए भाईचारा, उनको क्यों अलग कर दिया? और फिर और मज़ीद एक अजीब बात ये कि अगर आप सूरह, ये छब्बीसवीं सूरत है, ट्वेंटी सिक्स, अगर आप सूरह अनकबूत का थोड़ा सा जायज़ा लें, सूरह अनकबूत में दोबारा शुऐब अलैहिस्सलाम का जिक्र है और वहाँ क्या कहा है? व इला मदियना अखाहुम शुऐबा, मदियन की तरफ उनके भाई शुऐब भेजे गए थे। ऐसा भी नहीं है कि कुरान में कहीं और उनके भाई होने का जिक्र नहीं, भाई होने का जिक्र तो है, लेकिन अजीब बात यह कि जिस सूरत में हर एक के साथ भाई का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, वहाँ तो मेरी तवक्को थी कि उनके साथ भी इस्तेमाल होगा। और मज़ीद मेरी तवक्को इसलिए थी कि और जगह कुरान में उनको भाई कहा गया है कि नहीं, और जगह तो कहा गया है, तो यहाँ क्यों नहीं कहा गया जहाँ सबके साथ आ गया? यानी अल्लाह ताला ने ख़ास इस बात की तरफ हमारी अटेंशन लगाई है, हमारा हमारी तवज्जो इस बात की तरफ दिलाई है कि यहाँ पर अखू का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों नहीं हुआ, बाकी सबके साथ क्यों हुआ। अब शुऐब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ है मदियन से। मदियन ये अरब जो है जजीरा नुमार अरब का एक कबीला है, एक हिस्सा है, ख़ित्ता है उसका, उसको मदियन कहा जाता है। अब मदियन के कबीले में, उसके गांव में एक बहुत बड़ा दरख्त था। रिवायात हैं कि उसके अंदर एक बहुत बड़ा दरख्त था और ये लोग एक तरह का शिरक करते थे, उस दरख्त की पूजा किया करते थे ये लोग, यानी उस दरख्त पे चढ़ावे चढ़ाते थे, उसको उसके सामने जाके एतकाफ़ में बैठ के आकिफ़ीन, आकिफ़ीन कुरान में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, बैठ के बस मन्नतें मांग रहे हैं और बैठे आंखें बंद की हुई हैं और कंसंट्रेट कर रहे हैं, एक तरह से वो जो योगा वगैरह में करते हैं या जो बुद्धिस्ट वगैरह करते हैं, बैठ के बस छः सात घंटे ओम चल रही है उनकी, राइट। तो ये ये मामला था उनका। और उस दरख्त का नाम था अल-ऐका, दरख्त का नाम था ऐका, ऐका। कुरान में कभी कभार उन लोगों को असहाबू मदियन कहा जाता है, यानी मदियन के लोग। कभी कभार उन्हें पुकारा जाता है असहाबुल ऐका, ऐका के लोग। ऐका से मुराद क्या? वो दरख्त जिसकी वो इबादत करते थे। अच्छा, बात तो एक ही है, यानी वो जगह है और वो ऐका है, उन उन्हीं लोगों की बात हो रही है, लेकिन बात में थोड़ा सा फ़र्क भी आ जाता है। अगर आप कहें कि वो मदियन के लोग हैं।
तो आपने रेफरेंस दी है एक जगह की, और जो उस जगह से है उसका वो उसका भाई है। यानी तमाम मदियन के लोग आपस में भाई हैं और उनका भाई होने का नाता किस वास्ते से है कि वो तमाम लोग मदियन से हैं। अगर आप उन्हें कहें असहाबुल ऐका, वो ऐका के लोग हैं, तो फिर तो आपने जगह की बात नहीं की, आपने उनके मज़हब की बात की है। और मज़हब के एतबार से तो तमाम भाई भाई नहीं हो सकते। यानी शहर के एतबार से, कबीले के एतबार से, नस्ल के एतबार से भी भाई हो सकते हैं, लेकिन दीन की अखुवत और चीज़ है, दीन की अखुवत और चीज़ है। अब समझें, अल्लाह ताला ने शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया है व इला मदियना अखाहुम शुआइबन, मदियन की तरफ उनका भाई शुएब भेजा गया। जब मदियन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ तो भाई कहने में कोई मुमानियत नहीं, कोई कोई अर्ज़ नहीं, कोई, कोई एतराज़ नहीं, कोई बुरी बात नहीं। क्यों? क्योंकि मदियन का ताल्लुक या उनकी नस्ल से है या उनकी लोकेशन से है, ठीक है, उसकी उसकी जोग्राफिया से उसका ताल्लुक है। अच्छा, फिर सूरह शुअरा में कहा कज़्ज़बा अस्हाबुल ऐकतिल मुरसलीन, ऐकतिल मुरसलीन, ऐका के लोगों ने रसूलों का इनकार किया जब शुएब ने उनसे बात की। अब नहीं कहा कि उनके भाई शुएब ने उनसे कहा, क्योंकि जब ऐका का हवाला दे दिया तो ऐका का हवाला तो उनके शिर्क के दीन से है, उनके शिरकी मज़हब से है, और उस मज़हब के नाते उनकी अखुवत तो है नहीं, उनके वो भाई नहीं बने। फिर फिर बस शुएब हैं, शुएब ने उनसे कहा। बाकी किसी कौम के नाम के साथ शिर्क की शिर्क का कोई वास्ता नहीं था, लेकिन असहाबुल ऐका नाम के अंदर ही शिर्क है। ये ऐका वाले लोग हैं, ये ऐका की इबादत करते हैं, ऐका की पूजा करते हैं, इसलिए भाई का लफ्ज़ निकाल दिया। तो ये भी एक हिकमत है कुरान की, you know. फिर कभी कभी you know मैं पढ़ सुन रहा होता हूँ, हमारे यंग लड़के हैं वो तरावियाँ पढ़ा रहे होते हैं, क़ाल लहुम अख़ूहुम नूह क़ाल लहुम अख़ूहुम हूद, फिर शुएब की बारी आती है, इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम शुऐब, नहीं अख़ू नहीं भाई शुऐब, कोई बात नहीं वो भी भाई थे, नहीं नहीं यहाँ बात है, बड़ा मसला है यार, इसको ऐसे नहीं छोड़ दो, ये छोटी बात नहीं है। कुरान में कोई छोटी बात है ही नहीं, कुछ कोई छोटी मोटी गलती है ही नहीं, हर चीज़ की एक अहमियत है उसको। और अगर आप इन बातों का इल्म आपको ना हो तो फिर इंसान के दिल में यही बात आती है ना, क्या फ़र्क पड़ता है भाई नहीं भाई एक ही बात है, इतनी कोई बड़ी बात तो है नहीं, बस ठीक है अब नहीं है क्या करें। <laughs> ये सिर्फ हफ़ाज़ को ट्रिक करने के लिए, उनकी ख़ास कॉम्प्लिकेशन पैदा करने के लिए कुछ अल्फाज निकाले गए हैं, बाकी ये बस बग़ैर इस मेंटल एक्सरसाइज के इसकी कोई अहमियत नहीं है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये यही एक एक्सरसाइज है जो मैं बार बार आपकी आपको मिसालें देना चाहता हूँ, ताकि आपकी कम अज़ कम इसके पढ़ने के बाद जब आप कुरान को पढ़ें तो आप में एक दिलचस्पी हो, कुछ ना कुछ अरबी तो सीखनी चाहिए।
ठीक है, अरबी के माहिर नहीं बनेंगे, कोई बात नहीं, वो अल्लाह ताला पर है, आपका मसला नहीं है, वो अल्लाह ताला का मसला है। आप थोड़ी सी कमिटमेंट तो दिखा दें, थोड़ी सी हिम्मत कर लें, थोड़ा सा सीख लें। लतरकबुन्ना तबक़न अन तबक़, अल्लाह ताला आपको एक एक दर्जे से दूसरा दर्जा खुद लेकर जाएगा। तुम चढ़ोगे, एक एक मरहले से दूसरे मरहले तक चढ़ोगे तुम, और इसमें कोई शक ही नहीं है। लतरकबुन्ना तबक़न अन तबक़ फमा लहुम ला युमिनून, फिर इन्हें क्या मसला है, ईमान क्यों नहीं लाते, मानते क्यों नहीं, इस बात पर इन्हें यकीन क्यों नहीं आता कि इनकी प्रोग्रेस होगी। अल्लाह ताला का खुद सवाल है उसी उसी आयत के फ़ौरन बाद, फमा लहुम ला युमिनून। कुरान की बड़ी मशहूर आयत है, वलक़द यस्सरनल कुरआना लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, फ़हल मिन मुद्दकिर। इस आयत में जो खूबसूरती है, मैं हैरान रह जाता हूँ। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने कुरान को ज़िक्र के लिए आसान कर दिया। ज़िक्र का मतलब अल्लाह ताला की याद करना। अल्लाह ताला को याद करना चाहते हो तो कुरान आसान है। अगर तुम्हारी नीयत ये है कि अल्लाह ताला को मैंने याद करना है, तो फिर कुरान की अरबी समझना, तफसीर समझना, याद करना, तजवीद पढ़ना, कुरान को रेगुलरली पढ़ना, वो सब आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए। तुम्हारी बस एक एक नीयत होने की ज़रूरत है, वो क्या है कि मैंने अल्लाह ताला को याद करना है, बस बाकी सब आसान हो जाएगा। फ़हल मिन मुद्दकिर, फिर कोई भी है जो थोड़ी सी एफर्ट कर, थोड़ी सी कोशिश करके जिक्र कर ले। अब मैं आपको मुद्दकिर के बारे में कुछ बातें बताता हूँ। मुद्दकिर असल लफ्ज़ है मुज़्तकिर। मुज़्तकिर, मुज़्तकिर अरबी में कहते हैं जो बहुत मेहनत करके किसी चीज़ को याद रखे, जो बहुत मेहनत करके किसी चीज़ को याद करे उसे मुज़्तकिर। ज़ाल का लफ्ज़ और ता का लफ्ज़, और इसमें मुश्किल है, और उस मुश्किल, उसकी प्रोनाउंसिएशन, तलफ़्फ़ुज़ में जो मुश्किल है, उस मुश्किल में ही इशारा है कि ये काम भी मुश्किल है। किसी चीज़ को मुश्किल से याद रखना, बहुत एफर्ट करके याद रखना मुश्किल काम है, आसान नहीं है। अच्छा, इसका एक अगर थोड़ी सी इसमें कोशिश कम हो, मुज़्तकिर ना हो इंसान, मुज़्ज़किर हो, मुज़्ज़किर ज़ाल के साथ मुज़्ज़किर हो, इसके मायने भी यही हैं कि जो कोशिश करके किसी चीज़ को याद करे, लेकिन क्योंकि तलफ़्फ़ुज़ में आसानी है तो इशारा इस बात पर है अरबी में, बलागत में, सर्फ में, कि इस इंसान की कोशिश ज़रा कम है, याद करने की कोशिश तो करता है लेकिन कम कोशिश करता है। इससे एक मज़ीद मरहला नीचे अगर ना मुज़्तकिर कहना मुश्किल, मुज़्ज़किर कहना मुश्किल, अगर कहें मुद्दकिर, आसान कि नहीं? मुद्दकिर बिल्कुल आसान, और उसमें ना ना आपकी ज़बान की कोई एक्सरसाइज, ना कोई ऐसा मुश्किल हर्फ। मुज़्ज़किर, मुज़्तकिर, मुद्दकिर के मायने निकलते हैं सर्फ में कि ये सबसे ईजी वर्जन है इस लफ्ज़ का, कि कोई कम अज़ कम लीस्ट, सबसे अकल कोशिश जो कर ले, सबसे लीस्ट बिट कोशिश कर ले, उसको मुद्दकिर कहा जाता है। अल्लाह ताला ने चैलेंज इशू किया है, मैंने तो कुरान को ईजी कर दिया, मैंने कुरान को आसान बना दिया, तुम में से कोई सबसे कम कोशिश करने को तैयार है भी कि नहीं?
थोड़ी सी भी कोशिश करने को कोई आने वाला है सामने? कोई नज़र नहीं आ रहा। फ़हल मिन मुद्दकिर, थोड़ी सी कोशिश तो कर लो, थोड़ी सी कोशिश। तो हल मिन मुद्दकिर, कोई भी है, और ये सवाल एक दफ़ा नहीं, तीन तीन दफ़ा कुरान में। कोई है? कोई है? कोई थोड़ा सा भी काम करने को तैयार है? थोड़ी सी भी मेहनत करने को तैयार है? अल्लाह ताला इस रमज़ान के महीने में हमें मेहनत करने वालों में से बुलाए, में से, में से बनाए और हमारी मेहनतों से हमें कुरान से क़ुर्ब अता फ़रमाए और हमारी इबादतों में इखलास पैदा करे। बारकल्लाहु ली व लकुम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।
तो आप लोगों में से कौन कौन वो मुद्दकिर कोशिश कर रहे हैं? जैसे कि मैं भी अपने आप को बोलूँगी कि मैं ज़्यादा नहीं लेकिन वो मुद्दकिर मेहनत कर रही हूँ कि मुझे भी कुरान के बारे में कुछ नॉलेज गेन हो सके। और Quran Aur Hum वाकई एक बहुत ही अच्छी सीरीज़ है जो मैंने स्टार्ट की है। I am lucky कि मैंने इस वीडियो पे रिएक्ट करना स्टार्ट किया और इसमें काफ़ी चीज़ें पता चलती हैं जो कि बहुत हर लफ्ज़ का अच्छे से मीनिंग भी बता रहे हैं नुमान अली साहब। मैंने एक वीडियो देखा था डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का, जिसमें उन्होंने ये मेंशन किया था कि कई लोगों के उनके पास क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो कि लोग बोलते हैं कि कुरान में ट्वेंटी एरर्स हैं या ट्वेंटी वन एरर्स हैं, या किसी ने बोला था कि I guess कि फिफ्टी टू समथिंग कुछ एरर हैं। तो लोगों ने, और वो लोग भी डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने बताया था कि वो मुस्लिम ही हैं, ऐसा नहीं है कि किसी नॉन मुस्लिम इंसान ने बोला है कि कुरान में कुछ कमियां हैं या उसमें कुछ एरर हैं। जो मुस्लिम हैं और जिन्होंने कुरान पढ़ा है और जिन्होंने अरबी भी पढ़ी है ऑब्वियसली, क्योंकि कुरान को पढ़ने के लिए आपको, अगर आपको एग्जैक्ट मीनिंग उसका पता करना है, आपको अरबी आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो कुरान है वो अरेबिक में लिखा गया है। तो इसीलिए उन्होंने बोला था कि मतलब जो बंदे पीएचडी किए हुए हैं और अच्छे से कुरान को पढ़ के समझने की कोशिश कर रहे हैं, वो लोग खुद से ही बोल देते हैं कि कुरान में कुछ एरर है, कुछ गलतियां हैं, जो कि कुरान में गलतियां नहीं हैं। वो गलतियां आपको तब तक नहीं पता चलेंगी जब तक आप कुरान को इतना डिटेल में नहीं समझोगे। मोटा मोटा देखोगे तो आपको यही लगेगा, जैसे इस वाले एपिसोड में नुमान अली साहब ने मेंशन किया था कि जो भाई के लिए उन्होंने वो लफ्ज़ यूज़ किया था कि कई जगह तो उन्होंने शोएब को भाई बोल के एड्रेस किया था, बट कहीं पर नहीं किया था। तो उसका क्या रीज़न था उन्होंने बताया। अगर कोई ऐसे मोटा मोटा देखेगा, कुरान को पढ़ेगा, तो उसको नहीं समझ आएगा कि हर जगह पे अलग वर्ड क्यों यूज़ किया होता है, वहाँ पे इसको ये चीज़ कह के एड्रेस की थी, यहाँ पे कुछ किसी और नाम से क्यों एड्रेस कर रहे हैं। तो जिनको इतनी डेप्थ नॉलेज नहीं होगी वो बंदा सोचेगा कि ये गलतियां हैं, कि गलती हो गई है लिखते टाइम। जबकि Quran Aur Hum इस एपिसोड से हम लोग, एपिसोड से नहीं सॉरी, इस सीरीज से हमें पता चला है, Quran Aur Hum के सीरीज से, कि कुरान में हर लफ्ज़ जो है अपनी जगह पे वो बिल्कुल ठीक है और उसका कोई रीज़न है कि वो पर्टिकुलर वर्ड क्यों यूज़ किया गया है। ऐसा नहीं है कि कोई गलती की है, गलती नहीं है, उनके पीछे उनका अपना एक रीज़न है वो पर्टिकुलर लफ्ज़ यूज़ करने का। तो ये है, तो ये कह देना कि कुरान में गलतियां हैं और कुरान में ये लफ्ज़ या वो लफ्ज़ गलत यूज़ किया गया है, वो कोई भी पर्पस सर्व नहीं करता। आपको अगर अच्छे से समझना है कुरान को, उसके मीनिंग को, क्या मैसेज है तो उसकी डेप्थ नॉलेज होना तो ज़रूरी है। जब तक नहीं होगी आप यही बोलते रहोगे कि गलती है। किसी भी काम में जैसे अगर हमें नहीं पता कि ये काम ऐसे ही होना था या ये चीज़ ठीक है, हमें नहीं नॉलेज तो हम तो बोल ही देंगे ना कि हाँ ये चीज़ गलत है। जब हमें उसकी खुद की नॉलेज पता चलेगी कि उसका आ, क्या मीनिंग है या उस पर्टिकुलर वर्ड के पीछे क्या रीज़न था यूज़ करने का, तभी हम बोलेंगे कि हाँ सही यूज़ किया है। अदरवाइज तो हर बंदा बोलता रहेगा ये गलती वो गलती, और गलतियाँ निकालना बहुत ईजी होता है। अगर कोई बंदा उसे बोल दे, हाँ एक चीज़ यहाँ से मुझे याद आई, जो लोग बोल रहे हैं कि गलती है, अगर उन्हें उल्टा बोल दिया जाए, अगर गलती है तो आप करेक्शन करो इसमें, वो लोग नहीं कर पाएंगे। ये डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को भी बोलना चाहिए था कि अगर आप बोल रहे हो कि गलती है तो इसको करेक्ट कर दो, करेक्ट करके आप दिखाओ कि क्या होना चाहिए था, है ना, ऐसा बोलना चाहिए था। चलो कोई नहीं, हो सकता है कि किसी ना किसी वीडियो में डॉक्टर जाकिर नाइक ये भी, क्योंकि मैंने तो एक ही वीडियो देखी थी, हो सकता है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने किसी वीडियो में बोला हो या बोल दें तो पता नहीं, बट उन लोगों को बोलना जरूर चाहिए, क्योंकि जो गलतियां निकालते हैं उसको हमेशा बोलना चाहिए चलो ठीक है गलती है, एक्सेप्ट करते हैं, आप इसको करेक्ट करके बताओ भाई साहब कि आपकी लैंग्वेज में क्या करेक्शन कर सकते हैं। तो ये तो चलता है, लोग गलतियां हर उसमें निकालते रहते हैं, कभी ये वो, किसी में कोई गलती नहीं निकालनी चाहिए। कोई धर्म हो, कोई रिलीजन हो, जो अपने रिलीजन को फॉलो करता है, हर किसी की अपनी श्रद्धा होती है, सबको रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं जी, बाय बाय।